अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, मुझे लाल वाला बटाना है, उसके साथ स्कैन करो, या पर महफिल जमाओ, मुझे लिपता बस क्लिक हो जाना तो अब फिलाल मुझे को सीजर ने फोन किया और ये बताया कि जो हमारा नशेडी फ्रेंड था पहली, जो कि अब हमारा फ्रेंड नहीं एनेमी है, उसने कुछ बड़े लोगों के साथ मीटिंग प्लान की है, और वो मीटिंग होने वाली है, उसी सिटी में जहां पर हम लोग अभ पर मैं रहता था, पर हम लोग बिल्कुत सही टाइम पर वहां से निकल गए थे, और ये किया है टैमपनी ने, उसी ने बताया होगा कि ये लोग यहां पर रहते थे, अब फिलाल टैमपनी को भी नहीं पता कि मैं कहां पर रहता हूँ, तो पूरा रस्ता चान मारने के बाद रात हो गई है और मैं पहुँच के हूँ सीजर के पास, सीजर ने मुझे एक्जैक लोकेशन बेज दी थी, तो एक्जैक लोकेशन के यह साब से मैं उसकी लोकेशन के पास ही हूँ, और यहीं पर उसकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, मैं उगर उसकी गाड़ी स्ट करने में हेल्ब और उसके बाद हम लोग जाएंगे उस लोकेशन पर मैंने सीजर की गाड़ी कर दिये स्टार्ड और अब दोनों जा रहे हैं उससे पहले मैप कर लेते हैं चेक के वह हमें एक्जेक्ली जाना का है तो हमारा जो मैप है वह बहुत ही दूर दिखा रहा है कि हमें के लिए और वहाँ पर जाकर देखते हैं कि नशेडी का आजकल का प्लान चल किया रहा है और वो किन लोगों के साथ ओट बैठ रहा है अगर वो नॉर्मल गैंक्स्टर होंगे तो बहुत बड़ी कोई जगा नहीं है बट एक छोटा सा कैफे उसने पूरा बुक किया हुआ ह तीन चारी लोग होंगे बस हमें ये देखना है कि वो मिलने आ कॉन रहा है क्या वो भी नॉर्मल नशेडी है जो कि कांजे की सप्लाइ चेक करने के लिए आए है या फिर वो कोई है बड़े लोग मैंने अपना कैमरा कर लिया है चेक अगर मैं किसी को जानता हूंग तो ठीक चेक शर्ट वाला क्लासिक बंदा ये कोई बड़े गर का बंदा लग रहा है जिसका गाड़ी बड़ी प्यारी है फिर आई एक लंबी सी लेमुजीन कार जिसके अंदर से एक और बिजनसमें टाइप बंदा निकला है तो भाई बंदे चोटे मोटे तो नहीं है फिर आई है पिम्प मोबिल ये कार जो है भाई ये अच्छे कामों के लिए यूज नहीं होती है किस काम के लिए यूज होती है इस मिशन में आपको पढ़र चल लियागा वीडियो में बने रहीगा अगर देखना चाहतें किस काम के लिए यूज होती है तो भाई फिलाल सीजर ने लेंगे जिनको पूर आउस सिटी के बारे में पता है तो उन से ही पूरी इंफॉमिशन लेंगे रेस के बाद से वो गए थे हमसे इंप्रेस और अब वो हमारी यल्प करने के लिए पूरी तरह से लेंगे लिए तो बैए चोटे मोटे अबस्टेकल को तोड़ते हुए हम लोग निकल गए है घर की तरफ सारी इंफॉमिशन मैंने जुटा लिए है अब बस यह चेक करना है कि वो लोग उस शेहर के लॉस सेंट फियरो के किस एरिय को लीड करते हैं वो सबी लोग बहुत बड क्यां उस सिटी के अंदर मारी है मैंने तगडी जम्प और मैं पहुंच क्या हूं घर के पास जहां पर मैंने जैपनीज को बुलाया हुआ है और जैपनीज उसके पास पहुंचने के बाद हम लोग पूरा पता करेंगे कि हमें आगे करना क्या है तो बैट टोटल तीन बंद मैं गया अपने गराज के तो वापर वो दोनों जैपनीज अल्रीडी मेरा वेट कर रहे थे सीजर उनको प्लान समझा रहा था है और जब जब मैंने जा कि उसको कैमरा हैंडोवर किया सीजर को और उसने वो तीनों फोटो निकाल कर लगा दिये हैं वाल पर तो बैट जैपन मैं बता हूँ इस मिशन के बाद इस मिशन के मीच में सॉरी तो यह कहते हैं कि तू जाकर जीजी बी से मिल लेए जीजी बी जो है बंदा वो कलब रन करता है और कलब में उसका पिम्प का बिजनस को चेक करने के लिए तुझे एक पर जाना पड़ेगा और उसके बाद जब और इस बंदें की जब आप हेल्प करोंगे ना यार और जिसी साइब की हेल्प यह आपसे लेगा उसके आपके मन में से यह आएगा कि आप इनसे यह बोलो कि भाई तुम समझे क्या हो है तो भाई मैं जब उसके कलब पे पहुँचा हूँ ना तो बंदा पिल कुल अलग मो इसको मैंने पूरी बात समझाए कि मैं तुमारे लिए ये भी कर सकता हूं तुम्हें किसी शीज की प्रॉब्लम नहीं होगी तुम्हें बॉडी गार्ड्स की जरुत भी नहीं है मेरे उते वे देरे देरे उसके बात जैसे समझ में आई उसने दोनों साइड जेक्स को बोला पार्टनर जो है, वह साथ में आता है, और मुझे explain करता है तुम्हें करना किया है। उसने साथ में J-Z-B खुद भी आ गया तो लोग एक्स्प्लेइन किया कि पहले तो तुझे इस गाड़ी लेनी है और इस लड़की को ड्रॉप करना उस होटल में और वापस आगर ड्रॉप करना है वापस आगर इसको पिकप भी करना है मैंने रॉट भॉट नार्मल सकान है इसमें क्या प्रॉबलम वाली बात है लेकिन प्रॉबलम वाली बात स्था किसे और जो यह यह तो इसक है बहुत सारे टास्क कंड दिशली आते रहेंगे और वो सारे थी सियंदर्ट करना है तो वह एक रंगीला का फोटल करके आप अविलेबर है नेक्स वाले कट से हम लोग नहीं आगे वाले कट से हम लोग राइट लेंगे तो पहुंच जाएंगे होटल का नाम है होटल रंगीला और मैंने मैप में देख लिए लोकेशन थोड़ा साथ आगे या कि हमें राइट साइड में बुढ़ना है और वो लोकेशन आ जाएगी यहां से हम लेंगे राइट और लोकेशन पर पहुंचने बाप है चलेगा हमारा सेकंड टास्क क्या है पस हमें यहां से थोड़ा सा रैट लेना और हम लोकेशन पर पहुंच चुके हैं तो लड़की को मैंने कर दिया है ड्रॉप और इसको इसने मुझे टाइम भी बता दिया है तो उससे जाकर थोड़ा सा हिसाब करो वह क्यों परिशान कर रहा है वह उसको कह रहा है कि तुम मेरी टीम ना जाओ कर दो जीजी वी iki टीम छोड़ दो वह कोई बंदा चोटाओ आ है नया रया बिजनस स्टाट करना चाहता है बिज्नस गल़ पकड़ लिया वगत अलागए बट स्टाट कर रहा है तो उसका स्टाट करते ही एंड करवाना है, इस से रधा बड़ा कुछ टास्क इसमें है नहीं, दो बिनिट का टाइम है, दो बिनिट में करना नहीं पहुँचा, तो वो उस लड़की को ले जाएगा अपने साथ, और बिजनस में पार्टनर बना लेगा, बस यही करने से हमने उसे रोकना है, और अल्म हो गया है, मर, मैं सेकंड टास्क ही कंपलीट होते ही, मैंने जीजीबी को फिर से फोन लगा है, तो वो कहता है, भाई, बात तो ऐसी है यह नहीं, मैं तेर पर पूरा बरुसा भी नहीं कर सकता, एक और टास्क है, हमारी एक बिसनस पार्टनर लड़की है, जिसको भी दो गेर लिया है, वो उसके दाब मार पीट कर रहे हैं, अब मार पीट कौन से वाली है, यह मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि वो कौन सी मार पीट है, बट लोकेशन मुझे उसकी मिल गई है, और मुझे इसी रेलवे ट्रैक से होते वे आगे लोकेशन पर जाना पड़ेगा, यह थोड़ा सा सुमसान वाला एरिया है, यहाँ पर दो गेंग्स्टर बताये हैं, उसने के दो गेंग्स्टर ने मुझे गेर लिया है, और उन्हें मार पीट कर रहे हैं मिर्जात, और भाई यही है वो लोकेशन जहां पर हमें जाना है, लेफ्ट साइड में उतर के हमें मि निकल यहां मेरा हो गया, टास्क कंप्लीट नहीं से वो गाड़ी निकल लिटकी निकल जाएगी, तो भी वो कहता है मिर्पो तुर्पे थोड़ा थोड़ा ट्रस्ट होने ही लगा है अभी पट एक बहुत बड़ा टास्क चार्ट से आ गया है, जिस रंगीले बुड़े अं लोगों में से निकाल दिया है, जिजी बी ने, और उसका कहना भाई जो बिजनस के रूल फॉलो नहीं करता है, हम उसको फॉलो नहीं करता है, तो भी उस लड़की को, उस बुड़े अंकल को और उसके सारे बॉड़ी आर्ड को मारने का लास्ट टास्क मुझे दिया है, कि अगर ये तुने कर दिया न, तो इसके बाद तेर पर ट्रस्स मेरा फूल हो जाएगा, और तो हो जाएगा मेरा बिल्कुल राइट है, तो भाई ये है, वो लास्ट टास्क लिग बंदे के पास है, लिमुजीन लम्भी वाली, अंकल जी के पास पैसा बहुत है, टाइम ये मीन सब 11 मिनेट से इस वीडियो में चुड़े हुए है, और थैंक यू सो मच पर दाट, भाई फिलाला मैं इसका कर रहे है, पीछा और मैं आपको एक बात बता दो, भाई ये जो पिंप मोबिल है गाड़ी, ये बले ही कैसी भी हो, कैसे भी काम के नूइज होती हुए स्पीड अची है, कंट्रोल अच्छे है, एंट्रस मिले के बहुत अच्छी पीड दे रही है चलाने में गाड़ी, तो बैइ, जैसे ही मैंने बूला कि बहुत अच्छे कंट्रोल्स है, मेरी गाड़ी बुड़ गई है और ठीक से चल नहीं पा रही है, लेकिन वह भुड़ा आरहां उस पर गोलियां और भाई पुड़े की गाड़ी हो गई है ब्लास्ट फूम चैसे उसकी गाड़ी ब्लास्ट हो यह बाउंसर को लगता है कि उनके पास कुछ बचा नहीं है लेकिन ट्रेन की चपेट में आकर उनकी गाड़ी हो गए खतम एक गोली में एक बाउंसर कंप्लीट वो कहता भाई या आद से तू मेरा सबसे भरूसे मद आदमी है और सारे काम पर तो यह हुआ तो हमेशा लोकेशन पर आजाना मींस अड़े पर आजाना और अपना काम लेते जाना तो भाई मैंने उसका काम कप्लीट किया उसने का इस गाड़ी को डिसकार्ड कर बिकाद भी पुलिस के नजर में आ चुकी है और अब इस गाड़ी का कोई खाम नहीं यह बाई अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सबस्क्राइब तो करीए देना क्योंकि सबस्क्राइबर बहुत कम है आपको अलड़ी बहुत बार बता चुक्रों है यहां से कूदने के बाद गाड़ी हो जाएगी ब्लास्ट तो गाड़ी डिसकार्ड करने का काम भी कंप्लीट हो जाएगा हमारा और यहां से नियरस्ट कोई भी गाड़ी या बाईग लेका हम लोग निकल जाते हैं पर लेकिन जैसे मैं उतरू पुलिस वाले ने मुझे देख लिया और मेरी पावर बहुत कम है अगर मैं आपर मर जाता हूं तो मेरा मिशन दुबारा शायद पूरा मुझे करना पड़ेगा तो पूरा मिशन ना करने की कोशिश करते हुए मैं ने लिलिया है फ्लाइवर और आइ थिंक यह फ्लाइवर जाता सीधा घर की तरफ यहां से लेफ्ट कट लेका अब लोग जा सकते हैं घर की तरफ फिर से वही तगड़ा जंप इसको रिपैर कराएंगे तो होगा क्या रिपैर कराने की कोशिश की बट यह नहीं होता है तो इसके लिए हम घर जाएंगे सेव करेंगे तो वही फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप सबसे नेक्स वीडियो में तब तक अपने घर वालोगा रख को धियान और आप सब को राम राम